स्वागत है आपका फिर से में यूटूब चैनल पर आप देख रहे हैं इंडियन रेलवे फैंस आरमी जिसने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने क्या वो प्लीज चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे दोस्तो जैसे कि आप लोगों को आज का थमनल देके पता लगी गया होगा कि आज की वीडियो में हमके श्टोपिक के उपर बात करने वाले हैं दोस्तो आज की वड़ो में हम आप लोग को बताएगे दिल्ली के नए लोहे पुल की कहानी साथ में आप लोग को बताएगे कि क्यूं सलीम गड़ किले से मोर दिया रिलवे का फुलादी पुल दोस्तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है एक कहानी दोस्तो आप लोग से चोटी सी कुजारी से प्लीज इस वीडियो को एंड तक दिखना बिन स्किप करिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे यमना नदीब पर बने 156 साल पुराने लोहे के पुल के ठीक बराबर में नया लोहे का पुल इस साल सितंबर तक त्यार हो सकता है पुराना पुल 12 फ लाडर बिछाने का काम भी पूरा हो गया है आखिर के चार पिलर्स को पूरा करने का काम चल रहा है इन में से एक फांडेशन के उपर नीचे से पिलर बनाने का काम चल रहा है रेलवे अधिकारियों का कहना है कि बचे हुए पिलर्स का काम हर हाल में मानसून से पहले पूरा करना है उनका दावा है कि इस साल सितंबर तक नया ब्रीज बनकर त्यार हो जाएगा नए पूल का अभी काम बचा हुआ है जी हां दोस्तों अपने सही सुना यमुरा नदी पर बन रहे नए पूल का काम अभी काफी बचा हुआ है काम की रफ्तार का अंदाजा इस पास से लग फाउंडरिशन के उपर खड़ा करने का काम चल रहा है यही काम करने वाली एजिंसी के पास मुश्किल से पांच महिने का समय ही बचा हुआ है मौनसुन के दुरान यमुना का जलस्तर बढ़ जाता है इसकी वज़े से पिलर्स का काम रुख सकता है अगर पिलर्स तियार नह दोस्तों अब हम आपको बताएगे कि नए पूल बनाने में क्या अर्चन आई है ट्रेनों के लिए नए पूल की दरकार थी पुराने लोहे के पूल के ठीक बराबर में नया पूल का प्लैन बले ही साल 1997 से 98 में पास हो गया था लेकिन इसका काम टूठाजन श्री में नए पूल के सामने सलिमगर सबसे मचबू दीवार बनकर खड़ा हुआ था नया पूल बनाने के लिए किले के कुछ हिससे को तोरना पड़ता लेकिन ASI इसके लिए तयार नहीं हुआ इस वज़े से लंबे समय तक पूल का काम ठप पड़ रहा सलिमगर के लिए को बचाने क लिए नए पूल को हालका कर्व दिया गया इसी वज़े से इसमें पिलर्स की संख्या भी बनानी पड़ी आखिर के कुछ पिलर्स बहुत कम दूरी पर बनाने बनाये गये हैं जबकि बाकी सबी पिलर्स 61 मीटर की दूरी पर है पूल को मौनने के लिए आखिर में एक बॉक् पिलर्स कारियों से मिली जानकारी के अनुसार महाविर स्वामी पार्क के पीछे बने पुल से लेकर सिलिम पूर तक करीब एक किलोमेटर तक नए पट्री बिछाने के लिए जमीन लगबर त्यार है लेकिन इस पार अभी पट्री बिछाने का काम शुरू होना है इसी के मिलते को ने इंटर शुड़ों में जय हिन जय भारत एलवल गाइस